हालो फ्रेंड तो फिर से हम लोग अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोगों का बस नॉटपेड में बस सिर्फ एक कमांड बचा हुआ है उसको हम लोग देख लेते हैं फिर हम लोगों का नॉटपेड कम्पलीट हो जाएगा सब्सक्राइब निट्पेड पर सबस्क्राइब तो टुडपिक है तो हम लोग आज जो यहां पर हम लोग देखेंगे वह है उट्पेजी अई ब्यूए मिनू में यह हमारा स्टेटेश बार आप देख रहे हैं कि यह काम निकर रहा है स्टेटस बार काम नहीं कर रहा है, अनेक्टिव है, इसको हम लोग एक्टिव कैसे करते हैं, वो हम लोग देखते हैं, तो आप पहले कुछ लिख लें, लिखने के बाद भी आप क्या देख रहे हैं, फिर भी ये अनेक्टिव है, वर्क नहीं कर रहा है, तो इसको अक्टिव क यहां पर right symbol है आपको बस यह word wrap पर आपक्लिक करोगे तो फ्रेंड आपका word wrap का जो right symbol है वो remove हो जाएगा और फिर से आप view में आकर के check करें तो आप देख रहे हैं कि status bar आपका active हो गया है फ्रेंड इस्टेटस बार पर click करते हैं तो फ्रेंड यहां पर एक status tools bar आ जाता है नीचे message indicate करने लगता है तो फ्रेंड इसमें बताता है allen one और column one तो फ्रेंड यह allen one और column one होता क्या है आप सबसे पहले जो भी row पे last करसल रख दीजे और आपका इसका line बताएगा और फ्रेंड इसमें कितने character यानि column इस तरह से इस तरह से column एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और यहां पर क्या बता रहा है तो आप है तो दस बता क्या रहा है 11 जो यह करसल इंडिकेट कर रहा है खुद का अपना भी वह count कर रहा है तो फ्रेंड आप क्या देख रहा है फिर अब second line में आईए फिर फ्रेंड तो उपर से जब मारा बता रहा है कि line अब क्या है one और two but column इसमें कितने है three है आप क्या देख रहा है इसमें character तो तीन ही लिखा हुआ है but column four बता रहा है तो one two three और यह करसल खुद का अपना count करता तो इसमें क्या देखा रहा है कि line अब line number आप three पे है और character कितने है आपके column कितने है one two three four five और खुद का करसल six और फिर से यहाँ पे check कर लीजी अब क्या बता रहा है line आपके four है और column कितने है four तो so friend उमीद करते हैं कि आपको यह video बहुत अच्छा लगा होगा और समझ में भी आ गया होगा कि line और column क्या होता है so friend view में जाए status वार पे click कर दीजे अब आप क्या देख रहे है यह आपका status वार का जो दिखा रहा था data यानि tools वार जो so कर रहा था कि line और column कितने होते है वो hide हो गया है फिर से आप देखना चाहेंगे friend तो view में status वार पे click करें फिर से लिए so हो जाएगा friend उमीद करते हैं कि वीडियो आपको बहुत इच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को subscribe करें like करें और भी हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाके लाते रहेंगे तो so friends basic से computer सिखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक्यू तर